नेनी ताल पहुच गई हूँ, बहुत अच्छा सा वेदर हो रहा है, अच्छी धूप निकली है, इस समय धूप है लेकिन सामने कोरा सा हो रहा है, लेकिन बहुत अच्छा है, बुलुली धूप बहुत अच्छी लगती है कि दिन में नैनितार के डिफरेंट शेट्स को रहा चुका है अब यह उरूर के हमारी जो स्टाफ हुमें उसके अंदर जाएगा फिर कब बारिश हो जाए पता ही नहीं जालता हुआ हेलो फ्रेंड्स में आपके दोस्दी पिका उत्राखंट से समय नैनितार में बहुत अच्छी दूपने के लिए लेकिन यह मौसा दिन बर ऐसा बरकरार नहीं रहता है अभी धूप है थोड़ी देर में कोहरा सा होने रहेगा और उड़ने वाला कोहरा होगा कभी बारिश पे हो जाती है तो यहां पर डिफरेंट टाइप आप वैदर रहता है एक दिन में हमें मौसम के कही रंग देखने को मिलते हैं बस आज मैं जल्दी पहुँच गई हूँ बहुत अच्छी टैक्सी मिली और बहुत जल्टाइम पे उन्होंने मुझे पहुँचा दिया अभी कोई भी नहीं पहुँचा है सबसे पहले मैं ही पहुँची हूँ तो मैंने का चलो पर कर देती हैं और ममी जी की हेल्थ अपडेट है कि टीवी की दबाई नौटियाल जी ने एक शुरू कर देती जो पहले भी ने खिलाई थी और उनके पूरे शरी में सूजन हो गई थी और ऐलर्जी हो गी थी इसके निकलने लगी थी वही हाल फिर से हो गया उनकी फिर से इसक जो पेशेंट है वो भी सोचें लगता है कि पता नहीं इतने दिन हो गया है मैं क्यू आही और हो पाENT कू जा रहाएं मैं हो भी पाउँगा निय – कॉड़ा अग्ड़ाике ऑ राध समझाना पड़ता है आएसे तो बस खिसती रहेंगी जब तक चलती हैं वाला हिसाब चाइगा तो समझ ने आ रहा है किए क्या करें वह दाओई भी जरूरी है दाओई देने पर इतनी उसका बुरा रियेक्शन हो रहा है तो मतलब ना है तो कनबु हो गया है कि क्या करें इधर ऐसे मदद दवाई देते हैं तब रियक्शन और नहीं देते हैं तो टीबी बढ़ता चला जाएगा वैसी वो सेकिंड उसमें हैं स्टेज में समझ नहीं है देखते हैं उनकी पूरी बॉड़ी में पीन हो रहा है तो इतना तकलीफ होती है उन्हें लगता है ऑगवान क्यूं कर रहा है उन्हें क्यों इतनी तकलीफ दे रहा है मतलब हर समय ऑक्सीजन लगे रहना उसमें इतनी परिशानी होती है ति तकलीफ होती हुए इस हाँ पर सब रेड रेड सा हो गया चिल सा गया है जगे जगे बैक में भाव से हो जा रहे है पूरी शडिच छिल रही है जहां वह इचिंग कर रहे हैं खुछ निया कर रहा है इतन कि जहां वो थोड़ा से इचिंग कर रही है वहां पर सब खाल सी निकल जा रही है मतलई इतनी तकलीफ में है हमारा जला सा कुछ जला सा कट लग जाता है हमारी दर्द से हाल खराब जाती है और वह ते इतनी दर्द जेल नहीं है मेरे ही दो दिन से चसक जैसी कमर में पढ़ ग यह भी धंग सी नीन ना आती है कौकि मम्मी जी को भी देखना होता है एक जर्ना रात बरॉटा है छप् meillä Holzूर जिstory मेरी नंद आई नाउ ज़ग रही है और मैं पीच-एब गप लगाना होता है कि मैं लगाना चाहती हूं आतखा कि वो जल्ली से सही हो जाए तो भस टांशन टांशन ही हो रही है novac यही बाते कराने थी आप अब थोड़ा सा मेरे भी कमर में दर्द है मैं दोड़ाती हूं पापचिये ठावाई देदी थी वही खा रही है में लें और नमे स्कूल में भी धंक से मतलब नहीं बैट पा रही थी, इतनी मुझे पेचायनी हो गए थी, तकलीफ हो गए थी तो बस यही बाते आपसे करनी थी, बस यही चोटा सा व्लॉग बनाया है, इसी के साथ मैं अपने वीडियो का एंड कर रही हूं, फिर मिलती हूं किसी नेक्स वीडियो में तब तके नमस्कार और बाबाई